गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो के माध्यम से कक्षा बारह हिंदी की पाठ्य पुस्तक के काव्य खंड में आए हुई कविताओं का अध्ययन करेंगे। अभी तक पिछले वीडियो के माध्यम से आपने गद्य खंड में आए प्रथम पाठ का वाचन, उसकी व्याख्या को पढ़ा और समझा। आज इस वीडियो के माध्यम से ई पाठशाला में हम काव्य खंड का अध्ययन करेंगे। आपके पाठ्यक्रम में जो कविता आई हैं और उन कविताओं की रचना जिन जिन कवियों ने की है उनके बारे में, उनके जीवन परिचय के बारे में ज्ञान प्राप्त करेंगे और कविताओं का अध्ययन करते हुए, उनका वाचन करते हुए उनकी व्याख्या को समझेंगे, क्योंकि परीक्षाओं में काव्य खंड के अंतर्गत कवियों का परिचय, जीवन परिचय भी पूछा जाता है और पद्यांश की व्याख्या, उससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी पूछे जाते हैं। तो उनको सरलता से करने के लिए हमें काव्य खंड का ज्ञान आवश्यक है और हम उस ज्ञान को तभी प्राप्त कर सकते हैं जब हम कविता को अच्छी तरीके से समझेंगे। आखिर कविता का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? कविता का उद्देश्य क्या है? तो कविता का मुख्य उद्देश्य काव्य सौंदर्य की रसानुभूति द्वारा आनंद प्राप्त करना है।
यह आनंद जो कविता में समाहित रहता है, इसकी पूर्ति हमें हो सके, इसका अनुभव हमें हो सके, यही कविता के द्वारा कवि हमें बताना चाहता है। कविता पढ़ते समय हमें बराबर ध्यान रखना चाहिए कि छंद की लय, गति, यति, ये जो तत्व हैं काव्य के, इनका प्रयोग और इनका अर्थ ग्रहण दोनों की जानकारी हमें होनी चाहिए। कविता को प्रभावी बनाने वाले तत्व जैसे वाचन, कविता का वाचन किस प्रकार करें, रस निरूपण, कविता में कौन कौन से रस आए हुए हैं, छंद विधान, कविता में किन किन छंदों का प्रयोग हुआ है, कौन कौन से छंद कवि के द्वारा कविता में सहेजे गए हैं, अलंकार योजना, कविता में कौन कौन से अलंकारों का प्रयोग हुआ है, कवि का प्रमुख अलंकार, प्रिय अलंकार कौन है, ये सब कविता के भाव को ग्रहण करने में सहायक होते हैं। और आगे पाठ्यक्रम में हम सब इन्हीं के विस्तार को पढ़ेंगे, समझेंगे। कविता द्वारा कवि हमें आदर्श जीवन मूल्यों के प्रति सचेत करना चाहता है, अभिप्रेरित करना चाहता है और कविताओं के माध्यम से वह मनुष्य के जीवन में प्रेरणाएँ भरता है। वाचन के साथ साथ कविता का केंद्रीय भाव भी उभर कर आता है और इस पर कुछ चर्चा करनी भी चाहिए कि कविता का मूल भाव क्या है, कवि कविता में हमें क्या कहना चाहता है।
इस कविता में पंक्तियों में कविता का केंद्रीय भाव क्या है, इन सब पर अगर हम चर्चा करते हैं तो हमें सहायता मिलती है। कविता को समझने के लिए हमें उसके कला पक्ष पर भी ध्यान देना चाहिए। कविता का भाव हमें अगर समझ में आ गया तो कवि की सार्थकता पूर्ण हो जाती है। वह भावबोध की कसौटी पर खरा उतरते हैं। अतः हमें कविता का गहन अध्ययन करना है, वाचन करना है। तो अपने पाठ्यक्रम में विभिन्न कविताओं, कवियों की रचनाएँ हैं, जिसमें सर्वप्रथम पहला पाठ अयोध्या प्रसाद हरिऔध के द्वारा रचित कविता पवन दूतिका है। पवन दूतिका अयोध्या प्रसाद उपाध्याय, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध के प्रसिद्ध महाकाव्य प्रिय प्रवास, जो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कहा जाता है, उससे उद्धत है। हम कविता का वाचन करने से पहले कवि के विषय में भी जानकारी प्राप्त करें। अयोध्या सिंह उपाध्याय का जन्म 15 अप्रैल अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में निजामाबाद जिला आजमगढ़, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके पिताजी पंडित भोला सिंह उपाध्याय थे। इनकी शिक्षा दीक्षा फारसी के माध्यम से प्रारंभ हुई। तत्पश्चात ये अंग्रेजी के ज्ञान प्राप्त करने के लिए बनारस में गए।
स्वाध्याय से इन्होंने संस्कृत, फारसी और अंग्रेजी में अच्छा ज्ञान प्राप्त कर लिया। यह भिन्न भिन्न पदों में भी रहे, यथा अध्यापक, कानूनगो और काशी विश्वविद्यालय में शिक्षक के रूप में इन्होंने कार्य किया। 6 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इनका देहावसान हो गया। वास्तव में हरिऔध जी वास्तव में हरिऔध जी द्विवेदी युग के प्रतिनिधि कवि और एक प्रसिद्ध गद्य लेखक थे, जिन्होंने काव्य के साथ साथ गद्य में भी महारत हासिल की। इनकी प्रमुख काव्य रचनाएँ प्रिय प्रवास पहले ही बता चुके हैं, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कहा जाता है। अन्य रचनाओं में वैदेही वनवास, पारिजात, चुभते चौबदे चोखे चौबदे, जो कि एक मुहावरों से युक्त स्फुट काव्य संग्रह है। एक अन्य ग्रंथ रसकलश, जो कि ब्रज भाषा का छंदों का संकलन है। ये तो इनकी काव्य रचनाएँ हुई। काव्य के साथ साथ इनका गद्य में भी महान योगदान है, जिसमें हिंदी की अनेक विधाएँ, उपन्यास, नाटक आदि में भी इन्होंने अपना योगदान दिया है। उपन्यास के रूप में इनका प्रमुख उपन्यास अधखिला फूल है। अन्य उपन्यास ठेठ हिंदी का ठाठ और नाटक रुक्मणी परिणय है। इस प्रकार इन्होंने गद्य में भी अपना अमूल्य योगदान दिया। हरिऔध जी पहले ब्रजभाषा में कविता किया करते थे, जिसका सुंदर उदाहरण रसकलश है। लेकिन महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के संपर्क में आकर ये खड़ी बोली के क्षेत्र में आ गए और खड़ी बोली को एक नया आयाम दिया। भाषा, भाव, छंद परंपराओं को तोड़कर नई परंपराएँ स्थापित की। इन्होंने काव्य के भाव पक्ष और कला पक्ष को नई नवीन आयाम तक पहुँचाया। हरिऔध जी की भाषा विविधताओं से भरी हुई थी। इन्होंने कोमलकांत पदावली युक्त ब्रजभाषा, संस्कृतनिष्ठ खड़ी बोली, प्रिय प्रवास और मुहावरेदार युक्त बोलचाल की भाषा में चौखे चौबदे, चुभते चौबदे अनेक प्रकार की रचनाएँ की। इसी कारण तत्कालीन महान हिंदी के विद्वान प्रणेता आचार्य श्री रामचंद्र शुक्ल जी ने इन्हें द्विकलात्मक कला में सिद्धहस्त कहा। द्विकलात्मक कला में सिद्धहस्त कहा। इन्होंने प्रबंध और मुक्तक काव्य में सफल काव्य रचनाएँ की। इतिवृत्तात्मक मुहावरेदार संस्कृत काव्य, चमत्कारपूर्ण सरल हिंदी शैलियों का अपने शिल्प में, कलाओं, काव्य में सफल प्रयोग किया। तो ये अपनी काव्य रचना, काव्य दृष्टि से अपने ज्ञान को काव्यों में समाहित किया और पाठकों को काव्य की रसानुभूति कराई। इस कारण इन्हें अनेक उपाधियों से सम्मानित किया गया, जैसे इन्हें कवि सम्राट, साहित्य वाचस्पति आदि सम्मानों से सम्मानित किया गया। इन्होंने अपने जीवन काल में अनेक साहित्यिक सभाओं और साहित्य सम्मेलनों में सभापति के रूप में कार्य किया और उन पर अपना अमूल्य योगदान दिया। निसंदेह ये हिंदी साहित्य के गौरव थे और अपने पाठ्यक्रम में ऐसे ही महान हिंदी के प्रणेता उपाध्याय जी हरिऔध की रचना पवन द्यूतिका को पढ़ने का सौभाग्य मिला है। तो हम इनकी प्रमुख रचना पवन दूतिका को अपने पाठ्यक्रम के माध्यम से पढ़ेंगे। काव्यखंड में रचनाएँ थोड़ा लंबी हैं, जिनको हम पैराग्राफ पद्यांशों में पढ़ेंगे और उन्हीं पद्यांशों की व्याख्या करते चलेंगे। पद्यांशों में आए कठिन शब्द, उनको आपको लिखते भी चलना है, जिससे व्याख्या में सहजता, सरलता प्रदान हो और परीक्षाओं में जो उपयोगी अंश आते हैं उनमें हम विशेष ध्यान दें और उनको भली भांति समझें। कविता के वाचन में और उसकी व्याख्या में जो भी समस्याएँ उत्पन्न हों, वह अपने विषयाध्यापक से संपर्क करके उन समस्याओं को दूर करें, उनका निवारण करें। तो आइए हम पवन दूतिका नामक कविता को पढ़ें, उसका वाचन करें, तत्पश्चात उसकी व्याख्या को समझें। बैठी खिन्ना एक दिवस वह गेह में थी अकेली, आके आँसू द्रग युगल में थे धरा को भिगोते। आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंध को ले, प्रातः वाली सुपवन इसी काल वातायनों से। तो ये पहली चार पंक्तियाँ, प्रथम चार पंक्तियों का वाचन हुआ। बैठी खिन्ना एक दिवस, तो इधर खिन्ना आया है, खिन्ना का तात्पर्य दुखी। तो कवि ने प्रस्तुत पंक्तियों में बताया है कि वियोगिनी राधा जो कृष्ण जी के चले जाने पर अपने आप को दुखी महसूस कर रही है और वह पवन के माध्यम से श्री कृष्ण के पास संदेश भिजवा रही हैं। कवि द्वारा प्रस्तुत कविता में राधा के विरह का रूप प्रस्तुत किया है। राधा की उदात्त भावनाओं को चरित्र का रूप प्रदान किया है। तो कवि कहते हैं कि राधिका अपने घर में अकेले बैठी हुई है, आंसुओं से आके आँसू गेह माने घर, यहाँ पर गेह आया है शब्द, गेह का मतलब घर होगा। आके आँसू द्रग युगल में थे धारा को भिगोते। तो द्रग मतलब आँसू, आँखें, द्रग मीन्स आँखें होता है। तो उन आँखों में आँसू आकर, अर्थात वह आँखें आंसुओं से परिपूर्ण थीं, दोनों आँखें आँसू से सजल हो गई थीं। आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंध को लेके। आई धीरे, तो धीरे आने का तात्पर्य पवन से है, वायु से है कि वह पवन धीरे से आकर इस सदन में, सदन का मतलब गृह, पुष्प सदगंध को ले प्रात वाली सुपवन इसी काल वातायनों से। यहाँ पर सुपवन अर्थात पवन, हवा और वातायनों, वातायनों का यहाँ अर्थ होगा खिड़कियाँ। तो हम इसकी व्याख्या के रूप में संपूर्ण भाव को लेते हैं कि एक दिन राधिका उदासी से भरपूर, उदास वातावरण था, वह मानसिक विछोह से ग्रसित थीं, श्री कृष्ण चले गए थे। उसी विरह में वह कहती हैं कि आँसू आ आकर उनके दोनों आँखों को सजल बना रहे हैं और इसी समय प्रातःकालीन सुगंधित पवन खिड़कियों से होकर उनके घर के भीतर आती है। फिर आगे चार लाइनें। संतापों को विपुल बढ़ता देख के दुखता हो, धीरे बोली सदुख उससे श्रीमती राधिका यूँ, प्यारी प्रातः पवन इतना क्यों मुझे सह सताती, क्या तू भी कलुषित हुई काल की क्रूरता से। तो प्रस्तुत पंक्तियों में हरिऔध जी संतापों, यहाँ पर संतापों रेखांकित कर दिया गया है, इसका अर्थ है दुखों। तो हरिऔध जी कहते हैं दुखों को विपुल, अत्यधिक मात्रा में, अत्यधिक बढ़ता देख के दुखता हो, धीरे बोली सदुख उससे श्री राधिका यूँ। और जब पवन के प्रभाव से राधिका का दुख बहुत बढ़ गया तो उन्होंने दुखी होकर उस पवन से कहा, प्यारी प्रातः पवन इतना क्यों मुझे सताती, क्या तू भी है कलुषित हुई काल की क्रूरता से। कि हे प्रातःकालीन पवन, एक तो मैं वैसे भी बहुत परेशान हूँ, विरह में डूबी हुई हूँ, तू क्यों मुझे इस प्रकार सता रही है, क्या तुम भी इस कठिन समय की कठोरता से दूषित हो गई हो। कलुषित का अर्थ यहाँ पर दूषित होगा, कलुषित अर्थात दूषित। तो समय के कठोरता के कारण क्या तुम भी दूषित हो गई हो? क्या तुझ पर भी समय का प्रभाव पड़ गया है? क्या तुम भी अपने कार्य के माध्यम से मेरे विरह को और बढ़ा रहे हो? इस प्रकार कवि ने इन चार पंक्तियों के माध्यम से राधिका की मनोदशा का भावपूर्ण चित्रण किया है। इनमें कवि ने मानवीकरण अलंकार का प्रयोग करते हुए वायु को एक मानव का आकार दे दिया गया है कि किस प्रकार वह विरह में डूबी बैठी हुई हैं और हवा उनके कष्ट को आकर बढ़ाती है। वह हवा के माध्यम से श्री कृष्ण को संदेश भिजवाना चाहती हैं कि इस विरह के क्षण में भी वह उनके पास नहीं है और हवा उन्हें उस विरह को बढ़ाने का कार्य करती है और वायु को यहाँ मानवीकरण अलंकार के रूप में प्रस्तुत किया गया है। कवि ने इन प्रस्तुत पंक्तियों में श्रृंगार रस का प्रयोग किया है। श्रृंगार रस भी दो प्रकार के होते हैं, एक संयोग श्रृंगार और एक वियोग श्रृंगार। यहाँ पे वियोग श्रृंगार का कवि ने प्रयोग किया है। जब प्रेमी प्रेमिका बिछुड़ जाते हैं और उनके बीच में जो वार्तालाप होती है वह वियोग श्रृंगार के भाव को दर्शाती है। कवि के माध्यम ने, कवि ने अभिधा शब्द शक्ति का बहुत अच्छा प्रयोग किया है। शब्द शक्तियाँ तीन प्रकार की होती हैं, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। इन सब का विशद विवेचन आगे किया जाएगा। और कवि ने प्रसाद गुण के माध्यम से गुण, काव्य के तीन गुण भी होते हैं, प्रसाद गुण, माधुर्य गुण, ओज गुण। इसमें पंक्तियों में प्रसाद गुण अर्थात याचना, दया के भाव का वर्णन किया है। और छंद मदाक्रांता का प्रयोग किया है कवि ने। इस प्रकार इस वीडियो के माध्यम से आपने पहले पाठ की कविता पवन दूत का के प्रथमांश का अध्ययन किया, उसकी व्याख्या को समझा और उसकी व्याख्या में आए विशिष्ट काव्य के तत्वों को जाना। अगले आने वाले वीडियो में आगे की पंक्तियों का वाचन होगा, व्याख्या होगा। उसकी जानकारी आपको अगले आने वाले वीडियो में हो जाएगी। आप सब्सक्राइब करें और अगले वीडियो का इंतज़ार करें। घर में रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।